दोस्तों, क्या आपने सोचा है कि घर में दो तुलसी लगाना सही है या नहीं? तो चलिए जान लेते हैं आज इस वीडियो में कि अगर आपके घर में दो या दो से अधिक तुलसी के पौधे हैं तो सही है या गलत। दोस्तों, हिंदू धर्म में तुलसी के पौधे की पूजा की जा की जाती है और tulsi ka paudha लगाना बहुत ही शुभ माना जाता है। मान्यता है कि जिस घर में tulsi ka paudha होता है उस घर में हमेशा सुख समृद्धि बनी रहती है और तुलसी के पौधे के प्रभाव से घर की नेगेटिविटी जो है वो दूर हो जाती है। और वहीं वास्तुशास्त्र की माने तो घर में एक से ज़्यादा तुलसी के पौधे लगाए जा सकते हैं या नहीं, ये बड़ा ही खास ख्याल है। इस बात का खास ख्याल रखना चाहिए कि पौधे अधिक हों ये टेंशन नहीं, उससे बड़ी टेंशन है उसका हरा भरा होना। यानी कि अगर आपके घर में पौधा है तो वह हरा भरा होना चाहिए, सूखा हुआ नहीं होना चाहिए। और यदि tulsi ka paudha सूख जाए तो घर के बाकी तुलसी के पौधे भी सूखने लगते हैं। तो ऐसे में आपको पौधों का विशेष ख्याल रखना चाहिए। दोस्तों, तुलसी के पौधे को कोई ऐसे ज़्यादा लगाते हैं तो दो, पाँच, सात या ग्यारह की क्रम की संख्या में ही लगाना चाहिए, यानी कि तीन, चार, छः, आठ को अवॉइड करना चाहिए और तभी तुलसी फलित होती है और शुभ परिणाम देती है। और तुलसी का जो पौधा है उसे लगाने की सही दिशा होता है हमारा ईशान कोण, यानी कि घर की उत्तर पूर्व दिशा या फिर पूर्व दिशा में भी आप लगा सकते हैं। लेकिन ख्याल रहे घर की दक्षिण दिशा या साउथ ईस्ट कोने में कभी भी tulsi ka paudha आप ना लगाएं। और इसके साथ ही अक्सर कुछ घरों में tulsi ka paudha बिखरने लगता है, यानी बहुत ज़्यादा ज़्यादा फैल जाता है। फैली हुई तुलसी अशुभ परिणाम देती है। अगर आपके घर में भी tulsi ka paudha फैलने लग रहा है, तीतर बीतर होके रखा है, तो फैलना मतलब फलित होना अलग चीज़ होती है और उसकी टहनियों का इधर उधर फैल जाना अलग चीज़ है, यानी बिखराव अच्छा नहीं होता। अगर आपके तुल-, के tulsi ka paudha बिखरा बिखरा हो गया है तो किसी लाल चुनरी की मदद से आप उसे बांधें या कलावे से बांधकर उसे शेप में ले आएँ। और अगर घर में दो तुलसी के पौधे हैं तो आपने एक काम ज़रूर से करना चाहिए कि दोनों पौधों की पूजा एक ही दीपक से करनी चाहिए, यानी कि आरती के लिए अलग-अलग दीपक ना जलाएं, एक ही दीपक से आपने पूजा करनी चाहिए। और घर में कभी-कभी एक से ज़्यादा तुलसी के पौधे लगे होते हैं तो केयर नहीं होता है, इसीलिए अधिक पौधों को लगाना सही नहीं माना जाता है। लेकिन अगर आपके घर में अधिक पौधे हैं तो आप, आपने उनका केयर करना चाहिए। और दोस्तों, सबसे अच्छी बात है कि अगर tulsi ka paudha है तो आपने नियम से तुलसी के पौधे अपने घर के सभी फैमिली मेम्बर्स को खिलाने चाहिए, क्योंकि जिन घरों में तुलसी के पौधे रोज़ नियम से खाए जाते हैं उन्हें बहुत सारी बीमारी, जुकाम, बुखार आदि होती ही नहीं है, क्योंकि ये तुलसी की बहुत सारी जो क्वालिटीज़ हैं उसकी वजह से ये हेल्थ के लिए बहुत अच्छी रहती है। साथ ही दोस्तों एक चीज़ का ख्याल रखें, जैसे रविवार के दिन या एकादशी के दिन हम तुलसी के पत्ते नहीं तोड़ते हैं तो आपने पहले दिन ही एक्स्ट्रा पत्ते तोड़ तोड़ लेने चाहिए, ताकि आप इस नियम को रोज़ पत्ते, तुलसी के पत्ते खाने का जो नियम है उसका पालन कर सकें। तो ख्याल रहे दोस्तों, अधिक पौधे रखने में कोई तकलीफ़ नहीं है, लेकिन उन्हें मेंटेन करके रखना ज़रूरी है। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट में ज़रूर से लिखिएगा। जय श्री कृष्णा।